नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ navika kumar और मेरे साथ आज one and only Pankaj Tripathi ji. बजाने लगे, आपने कहा ताली बजाने लगे।
हाँ, हाँ।
हाँ, कालीन भैया के नाम से आप मशहूर हैं pankaj tripathi जी। आ, सिर्फ कालीन भैया का जो रोल है वो नहीं, सुल्तान कुरैशी के नाम से भी मशहूर हैं pankaj tripathi। और कहते हैं कि बॉलीवुड में एक्ट्रेसेस की अदाओं पर लोग मरते हैं, आ, उनके हाव भाव के लिए दर्शकों के दिल में एक छाप होती है। लेकिन आ, कुछ एक एक्टर हैं, राजेश खन्ना साहब, देवानंद साहब, शाहरुख खान और pankaj tripathi। आप हर फिल्म में एक नई अदा के साथ आते हैं और अपनी याद लोगों के दिल में छोड़ जाते हैं। मैं कालीन भैया, कुरैशी, हाल ही में कड़क सिंह आपने किरदार निभाया था। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि इन सब के बीच में atal bihari vajpayee कहाँ फिट होते हैं और आपने इस रोल को कैसे सोचा, कैसे समझा, कैसे ये ऑफर आपको मिला, इसके बारे में कुछ बताएं।
जी मैम, अ, अभी तक मैंने जितने किरदार किए हैं जिनके नाम आपने लिए वो सब फिक्शनल थे, काल्पनिक लोग थे, वो रियल लोग नहीं थे। वो एक राइटर की क्रिएशन थी और मैं भी इमेजिनेशन से उनको परफॉर्म कर, कर लिया। यहाँ अटल जी ये फिक्शनल किरदार नहीं है, एक बहुत ही लेजेंडरी, बहुत ही बड़ा व्यक्तित्व थे जो राजनेता और देश के प्रधानमंत्री हुए, जो लंबे समय तक विपक्ष में रहे, फिर पक्ष में रहे और फिर, अ, पथ पंथ प्रधान बने, प्रधानमंत्री बने। तो ये रियल व्यक्तित्व है, तो इसलिए चुनौतियां बड़ी थी उन किरदारों के बनिस्बत तुलना में, क्योंकि यहाँ अब लोग मुझसे उम्मीद करेंगे कि मैं, मैं कितनी मैनरिज्म कर रहा हूँ, उनकी, अ, वॉइस को, टोनालिटी को, उनके बी-, अ, मैं बिहेवियर को कितना पकड़ रहा हूँ, कितना इमिटेट कर रहा हूँ, कितना मिमिक्री कर रहा हूँ, क्योंकि एक बहुत लोगों ने वीडियो फॉर्मेट में देखा है। बट अगेन ये फिल्म रूपांतरण है अटल जी का, कोई अटल जी नहीं है, pankaj tripathi अटल जी के किरदार को प्ले करने का प्रयास कर रहे हैं। तो सवाल आपका I think इतना ही था। तो चुनौतीपूर्ण था और उस चुनौती को हमने अपने तरीके से कंसीव किया, लिया और परफॉर्म किया है, जो अब 19 जनवरी को लोग आएंगे, देखेंगे और फिर राय देंगे। और, अ,
क्रिटिक्स की राय से प्रेशर होता है?
ना पहले होता था, अब नहीं होता है।
अब क्यों नहीं होता है?
क्योंकि अब मुझे लगता है कि जो, अ, कौन है क्रिटिक्स? जो क्रिटिक्स कर रहा है उसको भी समझ लो एक बार कि इनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, क्यों है। फिल्मों में क्रिटिक्स एक पेशा हो सकता है, है ही एक प्रोफेशन है कि क्रिटिसिज्म करना फिल्मों का, पर फिल्म बड़ी हार्डवर्क का काम है। खराब फिल्म बनाने में भी बहुत मेहनत लगती है और उस मेहनत पे कोई ऐसे एक लाइन में उड़ा दे कि एक बकवास पिक्चर है ना, तो लगता है कि इन्होंने ह्यूमन रिसोर्स और ह्यूमन श्रम का कदर नहीं हुआ।
पर
आपको पसंद नहीं आई, आपका पॉइंट ऑफ व्यू ये है, ये गो बाय your risk मत लिखो। आपको पसंद नहीं आई तो दूसरे को आप, दूसरे को पसंद भी आ सकती है। कई लोग ऐसी देते हैं रिव्यू, तो वो मेरे को लगता है नहीं यार। हाँ खैर,
तो आप प्रेशर लेते नहीं हैं
बिल्कुल नहीं लेता हूँ, एक पैसे का नहीं लेता हूँ।
तो ये जो प्रोफेशन है ये आपके हिसाब से बंद हो जाना चाहिए, क्रिटिकिंग फिल्म्स वाला जो,
कौन सा? नहीं नहीं, वो भी बंद नहीं होना चाहिए। लोकतांत्रिक माहौल में कुछ नहीं बंद होना चाहिए, सबको चलते रहना चाहिए। तुम फिल्म बनाओ, तुम क्रिटिसिज्म करो, हाँ सब चलते रहे भाई, उसका रोजी रोटी भी तो है।
और सब चलते रहें।
वो क्रिटिसिज्म लिखने के ही तो उसको पाँच सौ हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार वो वेबसाइट से, अखबार से मिलते होंगे, तो वो उनकी रोजी रोटी है, ये हमारी रोजी रोटी है।
पर असर होता है उनकी रोजी रोटी कमाने में आपकी रोजी रोटी पर?
नहीं, बहुत ज़्यादा तो नहीं होता है। क्रिटिक्स कई बार हम देखा गया है कि धो दिया और वो फिल्म ब्लॉकबस्टर हो गई। हाँ,
आपके साथ ऐसा हुआ आपकी किसी फिल्म के साथ?
मेरे एक परफॉर्मेंस के साथ हुआ, सिर्फ परफॉर्मेंस की बात करूंगा मैं। लुका छुपी फिल्म भी चली थी, लेकिन मेरे परफॉर्मेंस को बहुत क्रिटिक्स ने को बोला यार वेस्ट हो गया, पंकज त्रिपाठी को वेस्ट कर दिया डायरेक्टर ने। मैं जिस जिस से मिला उसके बाद ना कई bureaucracy, I S I P S senior bureaucrats लोग बोले यार वो लुका बाबूलाल तेरा कैरेक्टर लुका छुपी में बहुत मज़ा आया, हाँ फन फन टू वॉच। तुम्हें भी मज़ा आया था ना बाबूलाल लुका छुपी में? किसी क्रिटिक्स को अच्छा नहीं लगा था वो,
क्योंकि लोगों को अच्छा लगा।
क्योंकि नॉनसेंस था उस कैरेक्टर में, बहुत नॉनसेंस था। अभी मुझे लगा कि क्रिटिक्स बार बार ना सेंस की बात करते हैं, नॉनसेंस बहुत मज़ेदार होता है, सेंस बोरिंग होता है। तो मैं जान के अब किरदारों में अपने कई कुछ किरदारों में कुछ नॉनसेंस हरकत करता हूँ, सिर्फ उसको इंटरेस्टिंग बनाने के लिए।
आपने ये जब फिल्म डिसाइड की कि आपको ये करनी है तो अटल जी के किरदार को आपने कैसे पढ़ा? आप एबीवीपी में रह चुके हैं, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में और एक तरह से नेता बड़े वो रहे हैं और सब लोग देखते रहे पर कभी उनसे रूबरू मुलाकात हुई, मैनरिज्म्स देखने के लिए आपने कोई न्यूज़ रील्स देखी, कुछ देखा?
मैंने तैयारी के दरमियान यूट्यूब पे कुछ उनके स्पीचेज और पार्लियामेंट के रिकॉर्ड्स देखे, जो पार्लियामेंट के भाषण हैं अंदर संसद के। और जब विद्यार्थी परिषद में था तो मेरे प्रिय नेता थे, बहुत प्रिय नेता थे। फिर मैं मेरी रास्ता अचानक वो राजनीति से मुड़ के रंगमंच की तरफ अभिनय की दुनिया में चली गई, तो सब छूट गया, अटल जी नहीं छूटे। तो हम तो फिर हमने अपना मार्ग ही बदल दिया, हम रा, रा, राजनीति में नहीं रहे, सिनेमा में आ गए।
मार्ग तो बदल भी चल सकते हैं ना, यू टर्न भी तो होता ही है,
मार्ग मतलब नहीं, अब अब मुझे नहीं, मुझे नहीं लगता कि मेरे से हो, मेरे से नहीं हो पाएगी राजनीति।
वहाँ बहुत सेंस है,
हाँ, वहाँ बहुत सेंस है, वहाँ बहुत कमिटमेंट है। एक व्यक्ति आपके बंगलों के बाहर, अगर मान लीजिए आप सांसद हैं या नेता हैं, जनप्रतिनिधि हैं, और एक व्यक्ति आके बाहर बैठा है किसी समस्या को लेके मिलने के लिए, और मैं मैं ना मिलूं, मुझसे नहीं रहा जाएगा।
तो मिलना तो चाहिए।
पर एक नेता की भी तो अपनी लिमिटेशन है ना, कितने लोगों से मिलेगा दिन भर, उनका भी तो अपना जीवन है, उनको भी तो सात घंटे सोने हैं, आठ घंटे सोने हैं, उनका भी परिवार है, भोजन है। हम अभिनेता हैं, आज प्रमोशन में घूम रहे हैं, कटोरे में खाना लेके गाड़ी में खा रहे हैं, कहीं से कुछ कर रहे हैं, ये जीवन नहीं है ना। जीवन तो एक व्यवस्थित होना चाहिए कि दिन में ब्रेक मिले, समय से सो जाएं, बच्चे के साथ खेलने जाएं। लेकिन जब सामाजिक जिम्मेदारी होगी तो इसका संतुलन गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए मुझे लगता है कि मैं फेलियर हूँ इस संतुलन को बनाने में, और दूसरा मैं चुनाव लड़ूंगा तो हार जाऊंगा।
आपकी फिल्म 19 जनवरी को आ रही है, 22 जनवरी को इस देश में और भी बहुत बड़ा एक दिन है, जिस दिन राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा है।
हम्म। हम्म। प्राण प्रतिष्ठा
वो वीकेंड आपकी फिल्म का भी वीकेंड है और प्राण प्रतिष्ठा का भी वीकेंड है।
मंडे को होगा ना शायद, मंडे सोमवार रहेगा। हाँ हाँ, ये संयोग है, महज सुखद संयोग है।
आपको लगता है आशीर्वाद भी है?
और बिल्कुल, मतलब आशीर्वाद, हमें आशीर्वाद ही है। हमें तो मालूम नहीं था कि कौन सा डेट निर्धारित होगा। हमारी फिल्म 25 दिसंबर को आनी थी, पर चूंकि वीएफएक्स बड़ा हो गया, इसमें 60 मिनट का वीएफएक्स था, अब 104 मिनट हो गया है, तो उस चक्कर में फिल्म रेडी ही नहीं हो पा रही थी 25 दिसंबर तक। फिर 12 दिसंबर का डेट निकला, फिर भी 12 जनवरी, फिर लगा तब भी नहीं होगी तो 19 आया। बट सुखद संयोग है, राम जी की कृपा है, आशीर्वाद रहेगा राम जी का।
पर आप जिस तरह से कह रहे हैं राजनीति से आपको डर लगता है, आजकल तो हर चीज़ में राजनीति है, कुछ बोलिए राजनीति साथ है, सोशल मीडिया साथ है।
हाँ, लोकतांत्रिक दुनिया में अभी दुनिया को चलाने का एक वही है, अब नज़रिया है देखने का, अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, हर चीज़ में राजनीति है, हर चीज़ में हर व्यक्ति का कोई इंटेंशन भी होता है, हर चीज़ में एक मोटिवेशन भी होता है, हर चीज़ में एक अर्जेंसी भी होती है। तो ये एक्टिंग की क्लास है, मैं एक्टिंग की बातें कर रहा हूँ अभी, जो एक्टिंग में हमें सिखाया गया था कि बहुत सारे पहलू हैं, इनका ध्यान रखना। कुछ एक्टिंग के भी छात्र हो ना दो लोग, तो राजनीति तो है ही हर चीज़ में, और इन दिनों थोड़ी ज़्यादा राजनीति हो गई है।
चुनाव भी आने वाले हैं।
चुनाव की वजह से नहीं, इंटरनेट आ गया, सोशल मीडिया आ गया, तो मतलब हर कोई सात सात घंटे ड्यूटी दे रहा है उधर बैठ के, और उसने बोला कि तुम्हें राय देना है, तुम राय दो, हमने प्लेटफॉर्म बनाया है तुम्हारे लिए कि तुम राय दे सको। अब हर इंडिविजुअल को लगता है राय दूंगा ये ठीक नहीं है, उसको ठीक से अपना ही बारे में नहीं पता है, लेकिन वो संसार के बारे में कमेंट कर रहा है।
आप चुनाव से पहले एक पॉलिटिकल फिल्म और चुनाव, और आजकल तो यही कहा जा रहा है हमारे देश में कहीं पर लोकतंत्र नहीं बचा, आप अपने मन की बात नहीं कह सकते। आप इस समय में एक ऐसे
मैम इंटरनेट खोलिए, हर कोई आदमी अपने मन की बात कह रहा है, जिसको जो जो मन आ रहा है वो बोल रहा है, लिख रहा है। आप अपने ही ट्वीट के नीचे जाके पढ़ लीजिएगा, मैं अपने ही जाके नीचे पढ़ लूँ, रोका है किसी ने? जिसको जो मन में आता लिख के चला जाता है। तो हमारी फिल्म एक पॉलिटिकल फिल्म नहीं है, एक पॉलिटिकल व्यक्तित्व की फिल्म है, जिनके जीवन में पॉलिटिक्स, चूंकि वो पॉलिटिकल व्यक्तित्व थे, तो हमारी फिल्म का इरादा अटल जी की कहानी को, उनकी चुनौतियों को, बटेश्वर का वो अटल जो एक बच्चा था जिसने पहली कविता नाइन्थ आठवीं क्लास में लिख ली और उसको बोलने में उसको कितनी कैसा हुआ था एक्सपीरियंस, तो उस अटल से श्रद्धेय श्री अटल बिहारी वाजपेयी बनने की यात्रा है कि कैसे वो पत्रकार बने, संपादक बने, परिवार कौन था, दुनिया क्या रही, जर्नी कैसी बनी, पिताजी से क्या वास्ता था, फिर राजनीति, संघ, फिर इतने कठिन निर्णय, और इन निर्णयों के बीच में वो व्यक्ति कौन था? कमाल का कवि था, पोएट, एक पोएट जिसने न्यूक्लियर टेस्ट कर लिया, ये अपने आप। तो ये अटल जी की कहानी हम दिखा रहे हैं। हम उन आम लोग उनके स्पीचेज, उनकी कविताएं जानते हैं जो पब्लिक फोरम में है, पार्लियामेंट की हो या यूट्यूब पे हो। हम उनकी कहानी दिखा रहे हैं जो लोग नहीं जानते हैं।
Pankaj Tripathi ji, from poet to prime minister, ये अटल बिहारी वाजपेयी की दास्तान रही है।
जी।
मैं पोइट्री की आपने अगर बात की तो मैं पूछना चाहती हूँ, कई पोएम्स आपने फिल्म में भी कही होंगी, आपके दिल के करीब की कोई ऐसी कविता?
हाँ हाँ। मेरे प्रभु मुझे इतनी ऊंचाई मत देना, गैरों को गले न लगा सकूं इतनी रुखाई मत देना। ये अटल जी की कविता है। अटल ये अटल जी की ही कविता है, ऊंचाई नाम से है, बहुत बढ़िया है कि जो सबसे ऊंचा होता है वो एकाकी होता है, बहुत शानदार कविता है।
हर जगह यही होता है। बहुतों को लगता है कि हम न्यूज़ की दुनिया में हम ही कर रहे हैं, लेकिन हमारे सबके पीछे एक बहुत बड़ी टीम का परिश्रम होता है।
बहुत टीम
आ, बोलने वाला जो सूत्रधार होता है, शायद कैमरा उसके ऊपर फोकस्ड होता है। लेकिन एक ट्रेलर मैंने देखा और एक उसमें सीन है और इसका डिस्क्रिप्शन भी है कि नेहरू जी की फ़ोटो हटाई गई और अटल जी ने वापस लगवा लगाई उसको। क्या क्या कैरेक्टर निकल के आया और आपने वो सीन कैसे किया?
वो वो पार्लियामेंट की एक स्पीच में अटल जी ने स्वयं बोली है वो घटना, मैं विदेश मंत्री बना था तो रिसर्च में लोग वो, चूंकि मैं जो सीन देते थे तो मैं पूछता था इसका कुछ रेफरेंस है क्या, तो बता दो, तो मुझे वो वीडियो भेजा कि ये स्वयं उन्होंने बोला था। तो कुछ नहीं, उनको डालना था क्योंकि फिल्म में जब जनता पार्टी की सरकार बन हमारी है, इमरजेंसी है, सरकार बदलती है, और अटल जी पहली बार विदेश मंत्री बने थे और तभी ये पार्लियामेंट में घुसते हुए ये घटना हुई थी, तो उन्होंने स्वयं नरेट किया था। तो इनको चूंकि फिल्म में वो टाइम बहुत प्रोमिनेंट फिल्म में दिख रहा है, इमरजेंसी, कांग्रेस की सरकार जाना और जनता पार्टी का सरकार बनना, इनका विदेश मंत्री बनना, तो लगा कि इस टाइम जोन का एक रोचक हिस्सा है जो उनके व्यक्तित्व को दिखाता है। तो इस प्रसंग को इस वजह से शायद रवि जी ने और ऋषि ने रख लिया होगा फिल्म में।
अटल जी का एक और भी बहुत फेमस वाक्य है जो उन्होंने पार्लियामेंट में कहा था जब उनकी एक वोट से सरकार गिरी थी, और उन्होंने कहा था, हम यंग रिपोर्टर्स थे तब पार्लियामेंट की मीडिया गैलरी में बैठते थे और मुझे आज भी आ, सोचती हूँ तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उन्होंने कहा था सरकारें आएंगी जाएंगी, पार्टियां बनेंगी बिगड़ेंगी, लेकिन ये देश रहना चाहिए। मेमोरेबल कौन सा सबसे ज़्यादा पॉलिटिकल वाक्य रहा आपको जब आपने प्ले किया?
मेमोरेबल यही ओवरऑल उनका व्यक्तित्व, जैसे सर देश को लेके जो उनमें एक आ, भाव था वो बहुत अद्भुत भाव था। और वो भाव जब आप एक सीक्वेंस है लास्ट में न्यूक्लियर टेस्ट में कि हम न्यूक्लियर पावर बन गए हैं, मैंने प्रिपेयर नहीं किया था, लेकिन मेरे को आप उस शॉर्ट में देखेंगे तो मेरे मुझे आंखों में देखना, मैं मतलब अजीब सा हो गया था, चलते टेक में हो गया था, मैं प्रिपेयर्ड करके नहीं आया था क्योंकि उस सीन में था ही नहीं कि एक सूचना आ रही है कि अब तुम हमने टेस्ट कर लिया।
हम्म।
ये सिर्फ इंफॉर्मेटिव सीन था, इमोशनल सीन नहीं था। चलते शॉट में मुझसे मेरे आंख भर आए, और क्योंकि मैं उनके मनस्थिति से सोच रहा था लगातार उन दिनों, तो अटल जी में जो देश के प्रति, जो समाज के प्रति जो भाव था, जो लोकतांत्रिक मूल्य थे, वो बहुत बिरले हैं। और मैं, मुझे लगा कि किसी भी व्यक्ति को अगर राजनीति में जाना है, किसी भी पार्टी में जाना हो, एक्स वाई जेड अपने पसंद की, मन की, कम से कम अटल जी के पंद्रह बीस इंटरव्यूज उसको और उनके पंद्रह बीस स्पीच सुनने चाहिए।
तो क्या करेंगे उन पार्टियों का जो आज विपक्ष में है? <laughs> आ, क्योंकि वहां तो राम मंदिर जाने को तैयार नहीं है, वो कह रहे हैं ये आरएसएस का और बीजेपी का इवेंट है, आप कह रहे हैं अटल जी पढ़कर ही आप बन सकते हैं नेता।
नहीं तो वो तो उसको वो अब राजनीति है, राजनीति में लोग कुछ भी कहते रहते हैं, बातें चलते रहती हैं, तो वो अलग है। मुझे लगा, ये मेरे विचार थे, ये ज़रूरी नहीं है कि मैंडेटरी हो जाए, कोई मैं <laughs> किसी पदासीन नहीं हूँ कि ये उतने इम्पोर्टेंट है, ये विचार एक वर्डिक्ट है।
पंकज जी, एक आपका मैंने कहीं ये वीडियो देखा, आप बहुत कंपेटिटिव नहीं हैं? क्योंकि आपका वो वीडियो बता रहा है कि ठहराव की जिंदगी आपको पसंद है।
हाँ, ये वीडियो और कल से पॉपुलर हो गया, प्रियंका चोपड़ा जी ने इसकी स्टोरी बना दी है और विजडम लिख दिया है।
हाँ।
तो मैं, मुझे किसी ने दिखाया कल शाम को इंटरव्यू में, हमारे एक प्रोड्यूसर ने, मैं बोला अच्छा। तो मैं ठहराव पसंद आदमी तो हूँ, मुझे मुझे इसलिए भी मतलब मुझे वो कोट बहुत अच्छा लगता है, जो कुछ नहीं करते हैं वो कमाल करते हैं। हाँ, कि हम सब कुछ नहीं करते हैं। <laughs> तो, तो लगता है कि जीवन में ठहराव तो ज़रूरी है ना।
आजकल के कंपेटिटिव सिनारियो में बॉलीवुड में आप हैं, वहां तो लोग मार
ये शायद मैं मैम मैम शायद ये मैं सक्सेसफुल व्यक्ति हो चुका हूँ, मेरे पास सर्वाइवल के पैसे हैं कुछ साल के लिए, इसलिए मैं बोलता हूँ।
पहले बोलते थे ऐसा?
पहले कोई पूछता ही नहीं था ना। पहले मी, मीडिया किधर आती थी मेरे, मुझे ना मेरा इंटरव्यू होता था ना कोई पूछता था, तो किसको बोलूं? बोलता तो था, बीबी को बोलता था, बोलती फालतू बातें मत करो, काम पे फोकस करो।
काम। तो आज, आज भी बीवी बोलती है कि ये फालतू बात है, काम पे चलो।
नहीं, बीबी बोलती है कि अब तुम्हारी फालतू बातें भी लोग सीरियसली सुनने लगे हैं।
आपकी, आपकी प्रेम कहानी तो टेंथ स्टैंडर्ड से चल रही है, ऐसा मैंने पढ़ा।
हाँ,
तो <laughs> तो ये जो साथ है, थोड़ा इसके बारे में भी बताइए कि बॉस कौन है घर में, आप हैं या पत्नी है, आ, कहाँ से आप राय मशवरा लेते हैं? आपका क्रिटिक कौन है? किसकी बात आप सुनते हैं?
हम दोनों अगर हमारा परिवार अगर कंपनी है तो मैं और मेरी पत्नी दोनों सीईओ हैं और बॉस जो हाँ?
दो सीईओ कैसे हो सकते? दो सीईओ नहीं हो सकते।
कंपनी हमने ऐसी ही बनाई है कि जहाँ दो सीईओ रह, रह सकें, दो सी लोग रह सकें। बॉस मेरी बेटी है, हाँ वो सत्रह साल की है, तो उसके हिसाब से ही निर्णय होते हैं।
अच्छा,
बाकी हम दोनों में एक, एक पता नहीं, शुरुआत में नहीं थी, शुरुआत में हम दोनों में बहुत कॉन्फ्लिक्ट होता था, पर अभी उस स्टेज में पहुंचे हैं कि कुछ एक हो गया है कि अब कोई किसी का उतना विरोध नहीं करता है। फिर मैं कल ही कहीं रील में देखा या कि ओशो बोल रहे थे, मुझे याद नहीं कहाँ सुना था कि जब तक झगड़ा नहीं है तब तक प्रेम नहीं है। तो मैं सोचा हूँ कि अब यहाँ से जाके बीवी से <laughs> एक राउंड झगड़ा करूँगा कि हाँ देखो हाँ डार्लिंग जीवन में प्रेम कम हो रहा है क्यों, और हमारे हमारे झगड़े हुए एक साल हो गए, तो उसे क्या दिक्कत है? बोला नहीं वो बाबा एक बोल रहे थे, अब मुझे पता नहीं है ओशो बोले थे या कि रील में कहीं देखा था। तो झगड़ा जरूरी है, तभी पता चलेगा प्रेम है।
तो किस बात पे झगड़ा होगा? घर में खाना क्या बनेगा से लेकर किस हीरोइन के साथ?
झगड़े के लिए, झगड़े के लिए मुद्दे चाहिए, झगड़े के लिए खाली आंखें थोड़ी सी खोलो, दस मुद्दे रेडी हैं। प्रेम के लिए वजह चाहिए, झगड़ा के लिए वजह की ज्यादा जरूरत नहीं है।
तो प्रेम की वजह क्या थी जो इतना बिना झगड़े के चल रहा है, इसकी वजह क्या थी?
जब दो चिड़िया आसमान में जंगलों के ऊपर उड़ते हैं उसकी कोई वजह नहीं होती है।
मुझे लगता है, मुझे लगता है कि अटल बिहारी वाजपेयी का किरदार निभाते निभाते आज जब तक आप यहाँ से जाएंगे आप एक कवि जरूर बन जाएंगे।
मैं कवि तो बन चुका हूं मैम, मैं बहुत बदले हैं अटल जी मुझे, अटल जी के व्यक्तित्व ने मुझे बहुत बदला है।
बन चुके हैं?
राइट रॉन्ग फ्रीडम हैप्पीनेस ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। राइट रॉन्ग, हम राइट रॉन्ग के चक्कर में बहुत समय व्यतीत कर देते हैं। हम आ, हम सबको स्वतंत्रता चाहिए हर मायने में, जीने खाने पीने बातचीत करने, हम सबको हैप्पीनेस चाहिए। आखिरी लड़ाई हैप्पी होने की है। ये लास्ट के पाँच छः मिनट से मैं उसी सुर में हूँ कि कम से कम यहाँ सब हंस रहे हैं, आपको हंसते हुए देख के मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
आप खुश हैं कि नहीं?
मुझे लग रहा है कि इस छोटे से हैप्पीनेस का एक कारक मैं हूँ और ये अचीवमेंट है आज का।
आप बच्चों के इतने सवाल हैं।
जी
आ,
सर, जैसे आपने बताया कि आपने अटल जी की जो भी मनोभाव सब कुछ बहुत करीब से जाना है, आपने उनके बिहेवियर हर चीज़ को बहुत करीब से जाना है, तो हम सबको पता है कि अटल जी को राम कितने प्यारे थे, तो आप उनके भाव आज अयोध्या में राम मंदिर बन रहा है, तो आज अगर वो हमारे बीच रहते तो उनको क्या भाव होते, आप बता सकते?
प्रसन्न होते और, और क्या भाव होते, बहुत अच्छे भाव होते कि इस आ, इस लड़ाई से जुड़े हुए थे तो और वो आज सफल संभव हो रहा है तो बिल्कुल प्रसन्न होते।
ओके।
सर जैसे आपके हम पुरानी मूवीज़ देखते हैं जैसे आपका एक रोल था पाँच रुपये वाली चिकन बिरयानी और कौवा बिरयानी वाला जो था तो सर अब जैसे आप इतने फेमस हो हम सारे आपके कैरेक्टर्स जानते हैं तो कभी आप जब अपने वो पुरानी मूवीज़ देखते हैं जिसमें बहुत ही लाइक छोटा सा रोल था तो आपको कैसा लगता है अपना वो पुराना रोल देख के कि मैंने कभी इस स्ट्रगल से या कभी इन रोल से भी मैं गुजरा था इतना फेमस हो के इतना बड़ा एक्टर बनने के लिए?
नहीं, मुझे अच्छा लगता है, मुझे वो वो बताते रहे, याद आता है कैसे किए थे, चार हज़ार रुपये मिले थे। और ये जर्नी है, मुझे लगता है कि जर्नी यहाँ से शुरू हुई थी, मेरी आवाज़ भी नहीं है, डबिंग किसी और ने की थी, तो ठीक है। मतलब अब उतना नॉस्टैल्जिया नहीं रहा कि मैं अब
कभी मन करता है एक रोमांटिक पिक्चर प्रियंका चोपड़ा के साथ या कुछ, वो ट्वीट कर रही करेंगे?
हाँ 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 क्यों नहीं, क्यों नहीं, क्यों नहीं, क्यों नहीं करूँगा मैं तो ब, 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 प्रेम विवाह कर लिया, रोमांस रहा होगा तभी किया होगा। तो मैं तो मुझ में मेरा रोमांस अलग है, रूटीन से अलग है, तो पर है और करेंगे, आने वाले दिनों में करूँगा।
हाँ। मैं मैं आ, पूछना चाहती हूँ, आपने एक बार ये भी कहा था कि अगर जिंदगी का सार देखना है तो किचन में क्या पक रहा है ये पता होना चाहिए, तो इस पर ध्यान हमेशा रहता है क्या पक रहा है?
हाँ, मैं तो घर पे रहूँ तो मुझे सीधे लंच के टाइम नहीं मालूम है कि क्या बना है, मैं रात को ही पूछ लेता हूँ कल क्या बनेगा, ये मतलब नहीं ऐसा नहीं, ये करो कुछ। मैं बहुत भोजन प्रेमी आदमी हूँ और खाने के किचन में मेरे मसूर की दाल कितनी बची है और छिलके वाली दाल है कि नहीं वो भी मुझे पता है।
और पिछली बार जब कड़क सिंह पर हम मिले थे तो शायद फ्रिज खराब था, वो अब ठीक करवा दिया, तो लड़ाई की आखिरी वजह भी चली गई।
हाँ, ठीक हो गया, ठीक हो गया, ठीक हो गया। और उस दिन से मेरा थ्रोट इन्फेक्शन चालू हुआ मैम, आज तक, अब तो ठीक हो गया हूँ, उसके बाद मैं वर्स्ट हो गया था मेरी हालत।
pankaj त्रिपाठी की आ, दिल के करीब चार चीजें क्या है?
दिल के करीब चार चीज़ें, आप, आप और आप सब।
हम्म
सॉरी
चारों खाने चित कर दिए आप,
नहीं मैम, पर्यावरण, मेरा अपना जीवन, अपना परिवार, समाज, पर्यावरण और लिटरेचर, आर्ट फॉर्म, ये चार चीज़ें मेरे बहुत करीब हैं।
और क्या अच्छा नहीं लगता?
अच्छा नहीं लगता जब मुझे लगता है दुनिया के सारे व्यक्ति मेरी तरह हैं, मेरी तरह सोचते हैं, और जिस दिन मुझे पता चलता है कि तुम भ्रम में हो तो उस दिन मुझे अच्छा नहीं लगता है कि सब कोई तुम्हारी तरह नहीं है।
बस जाते जाते ये पूछूंगी, अटल बिहारी वाजपेयी बीजेपी के पहले प्रधानमंत्री थे, उनका किरदार आपने निभा लिया। कभी अगर बीजेपी के जो दूसरे प्रधानमंत्री बने हैं, जो हमारे आज प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, इनका किरदार निभाने को मिले तो कोई रुचि?
इन पे ऑलरेडी एक फिल्म हमारे ही प्रोड्यूसर ने पहले बना चुके हैं, वो विवेक जी किए थे वो किरदार।
पर आपने नहीं किया था।
नहीं, पर अब वो तो डिपेंड है कि वो फिल्म बनती है, मतलब फिर दोबारा बायोपिक के साथ एक समस्या है कि अब अटल जी के बाद अब अटल टू, जैसे हम विनोद जी बोलते हैं कि अटल टू नहीं बन सकती है, एक ही बार बनती है। तो अगर दूसरी
डॉन वन टू थ्री बन चुकी है।
फिक्शनल है मैम, आप फिर रियल और फिक्शनल को मैच कर रही हैं, ये रियल हैं, ये सही व्यक्तित्व है, वो फिक्शनल तो छः बन जाए, लेकिन रियल व्यक्तित्व पे छः कैसे बने? चलो चलो।
Thank you.